नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा डिस्कशन है वो है MBBS in Abroad, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। हमारी एमबीबीएस से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी हमारे YouTube चैनल के ऊपर है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के ऊपर मैंने वीडियोस बनाई हुई है। अगर आपने टॉप जो टेन कंट्रीज़ है वर्ल्ड के अंदर, अगर वहाँ से आप एमबीबीएस करनी है किस वे से कर सकते हैं, आपको उसकी प्रिपरेशन कितने समय पहले करनी चाहिए, सब कुछ मैंने वीडियोस में ऊपर बताया हुआ है। तो आज का जो हमारा डिस्कशन ये है कि जो नीट का जो एग्ज़ाम है वो एनटीए ने डिक्लेयर कर दिया है, जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, कब किया था? सोलह अक्टूबर को, सितंबर में ये टेस्ट हुआ था। तो इस टेस्ट में लगभग पंद्रह लाख सतानवे हज़ार बच्चे रजिस्टर्ड हुए थे एमबीबीएस के लिए, जिन्होंने ये टेस्ट देना था। लेकिन इस टेस्ट में जो बच्चे अपीयर्ड हुए हैं वो साढ़े तेरह लाख बच्चे अपीयर्ड हुए थे। जिन्होंने इस टेस्ट को क्वालिफाइड किया है वो सात लाख पचहत्तर हज़ार बच्चे हैं जिन्होंने ये टेस्ट क्वालिफाइड कर दिया है इंडिया के अंदर। तो अभी क्वेश्चन ये आता है कि सीट्स सिर्फ यहाँ पर नब्बे पचानवे हज़ार हैं बीबीएस और बीडीएस की डालकर, तो जो बाकी बच्चे रह जाते हैं, जैसे मैंने बताया कि सात लाख पचहत्तर हज़ार बच्चों ने क्वालिफाइड किया है, सीट सिर्फ एक लाख है, जो बाकी छः लाख पचहत्तर हज़ार बच्चे हैं वो कहाँ जाएंगे? उनमें से कुछ पेरेंट्स के बजट होता है कि वो चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो MBBS फॉरेन कंट्रीज़ में जाकर कर ले, और कुछ बच्चे ड्रॉप आउट करके फिर प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं कि उनका स्कोर फिर अच्छा आए। तो जो बचे हुए बच्चे हैं वो फिर अपनी फील्ड को चेंज कर लेते हैं, वो फिर कुछ नर्सिंग में चले जाते हैं, कोई फार्मेसी में चले जाते हैं, कुछ बायो मेडिसिन में चले जाते हैं। इस तरीके से वो डिफरेंट डिफरेंट रूट्स में चले जाते हैं। कुछ बच्चे फिर मेडिकल को छोड़ ही देते हैं, वो ह्यूमैनिटीज़ या कॉमर्स में चले जाते हैं। ऐसा मतलब ये चीज़ें होती हैं। तो हम अपने मेन मुद्दे पर आते हैं। तो जो बच्चे अपीयर्ड हुए थे, ये सात लाख पचहत्तर हज़ार बच्चे जो क्वालिफाइड हुए हैं, इसकी हम कट ऑफ के बारे में भी डिस्कस करेंगे कि मैक्सिमम जो दो बच्चों का तो रिकॉर्ड है, मैं उन बच्चों को और पेरेंट्स को कंग्रेचुलेशंस देना चाहूँगा जिन बच्चों ने आउट ऑफ आउट हंड्रेड में से हंड्रेड लिए, जिनके सात सौ बीस में से सात सौ बीस मार्क्स लिए हैं। जनरल कैटेगरी के जो दोनों बच्चे हैं, एक बच्चा उड़ीसा का है, एक दिल्ली का है, और उन बच्चों को, उन पेरेंट्स को Crown Immigration की कंप्लीट टीम की ओर से सल्यूट है, क्योंकि रियली वो बहुत ही लेबोरियस बच्चे हैं। एक सौ अस्सी मार्क्स का ये एक सौ अस्सी क्वेश्चंस आते हैं और हर एक क्वेश्चन फोर नंबर का कैरी होता है, तो टोटल सात सौ बीस बनते हैं और सात सौ बीस ये दो बच्चों ने कैरी किए हैं। तो जनरल की जो कट ऑफ है वो सात सौ बीस से लेकर जो मिनिमम है एक सौ तक की गई है। जो एक वाले को कहाँ सीट मिलनी है? मतलब ये है कि जो एक वाला बच्चा ना, जिसके 147 आए हैं, तो वो विदेशों में अगर वो चाहता है MBBS करने के लिए तो वो हमें संपर्क करें, हम उनका विदेशों में MBBS करवा सकते हैं। हमारे पास वर्ल्ड के अंदर ऐसी कंट्रीज़ हैं, अगर आपका बजट पाँच साल की या छः साल की, कुछ कंट्री में पाँच साल की MBBS, कुछ कंट्री में छः साल की है, तो उसका जो बजट है पंद्रह लाख से स्टार्ट होकर, मतलब उसके अंदर आपकी ट्यूशन फीसेस और अकोमोडेशन पंद्रह लाख से स्टार्ट होकर फिर कितने का, ढाई करोड़ तक का है। तो आप ये लगाएं कि आपने MBBS करनी कहाँ से है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपका बजट पंद्रह लाख का मिनिमम है तब भी आप विदेशों में जाकर MBBS कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे बच्चे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी कैटेगरी वाले थे, तो उनकी जो कट ऑफ है वो 146 से लेकर 133 तक की गई है। और एक जनरल वाला बेचारा वो सेवेंटी सेवन हंड्रेड ट्वेंटी ले रहा है, तो जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब है या ओबीसी है वो 146 मैक्सिमम 133, 113 उसका कितना है, वो मिनिमम है। जो बच्चे ओबीसी या शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी से जिनके मार्क्स मिनिमम 113 है, उनको भी हम फॉरेन कंट्रीज़ में एडमिशन दिलवा सकते हैं, जिन्होंने वहाँ पर जाकर MBBS करनी है। तो इसी तरीके से जो बेचारे और कैटेगरी है जिसको हम इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन कहते हैं, उसकी जो मैक्सिमम 149 है और मिनिमम 129 तक गई हुई है। अगर आपके 129 मार्क्स भी है तब भी आपको डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं जनरल कैटेगरी वालों को ये बता दूं कि अगर आप 147 मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, आप क्वालिफाइड हैं, मिनिमम मैंने बताया, तो तब भी आपको डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, आप फॉरेन कंट्रीज़ में भी जाकर अपनी MBBS कर सकते हैं। तो अभी ये एमसीआई भी ख़त्म हो चुकी है, एनएमसी बन, नेशनल मेडिकल कमीशन बन चुका है, तो उन्होंने अभी नेक्स्ट एग्ज़ाम भी इंट्रोड्यूस कर दिया है, चाहे आप इनसाइड इंडिया वाले स्टूडेंट हैं चाहे आप फॉरेनर स्टूडेंट्स हैं। इसका भी जो इम्पैक्ट है हमारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को काफ़ी पड़ेगा, क्योंकि जो इंडिया में भी MBBS करते हैं वो भी अभी यही सोचेंगे यार हम दोनों कैटेगरी को एक ही जैसा ये नेशनल मेडिकल कमीशन ट्रीट कर रहा है, तो वाई नॉट कि मैं भी अपनी जो MBBS विदेशों में जाकर करूँ। तो एनी हो, तो कुछ मैंने पांच कंट्रीज़ बताई थी कि वहाँ पर ये नीट नूट एग्ज़ाम की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आपकी MBBS उन कंट्रीज़ में है, वो कौन सी कौन सी यूके है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड था, यूएसए और यूके था, इन कंट्रीज़ अगर आपकी MBBS है तो आप इंडिया में विदाउट NEET Exam दिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो नीट की जो रिक्वायरमेंट है मैक्सिमम हमारी रशियन कंट्रीज़ में रहती हैं और कंपटीशन बड़ा ज़बरदस्त स्टार्ट हो चुका है। हर एक कहता है कि मैं पकड़ लूँ बच्चे को, बच्चे को जाने ना दूँ। मैं बार बार हर एक वीडियोज़ में ये बता रहा हूँ कि आप अपनी मैक्सिमम सेविंग्स करवा सकते हैं अगर आप मेरी गाइडेंस के अकॉर्डिंग चलते हैं। मैंने फिर बता दिया, फाइनेंशियल मैटर इज़ हमारा सेकेंडरी है, लेकिन हम बच्चे को गाइडेंस इस तरीके से प्रोवाइड करते हैं कि ये जैसे हमारा बच्चा है तो उसको हम उसके बजट के अकॉर्डिंग, उसको मैं हर एक कंट्रीज़ के बारे में बताता हूँ जहाँ पर भी उसने जाना है। ये नहीं है कि मैं मोनोपोली है, मैं सिर्फ एक या दो यूनिवर्सिटीज़ को ही प्रमोट कर रहा हूँ।
आपकी किसी भी यूनिवर्सिटी में जाना है, चाहे यूक्रेन में खार्किव यूनिवर्सिटी में जाना है, उसकी जो भी फीस रहेगी आपने वो फीस डायरेक्टली यूनिवर्सिटीज़ को देनी है, या हॉस्टल की जो भी फीस रहेगी डायरेक्टली यूनिवर्सिटीज़ को देनी है, हॉस्टल वालों को। किसी भी कंट्री की कोई भी आपकी ट्यूशन फीस है डायरेक्टली आपने वहाँ जाकर देनी है रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटीज़ में। और ये नहीं है मैं कहूँगा कि मेरे अकाउंट में डालो। और हमारे जो सर्विस चार्जेस हैं मैं फैक्ट बताकर बताऊंगा कि ये मेरे सर्विस चार्जेस हैं। और मेरा हर एक वीडियोस में बार बार चैलेंज ये है कि अगर कोई भी पर्सन आपको मुझसे कम सर्विस चार्जेस प्रोवाइड कर दे तो मैं आपके बच्चे को फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर भेजूंगा। कहाँ पर? जिस कंट्री में आप जा रहे हैं। तो अगर वो हमसे कम में आपके बच्चे को भेज रहा है जो सर्विस चार्जेस हम प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि MBBS के नाम से लोग फीस के बारे में कोई भी कंसल्टेंट डिस्कस नहीं कर रहा है। मैं बार बार हर एक वीडियोस में बता रहा हूँ, कोई भी एक भी कंसल्टेंट बता दो जो फीस के बारे में डिस्कस करता हो, वो तो सिर्फ आपको बताएगा हम आपको ये क्रैश कोर्स करवाएंगे free of cost in India में, वहाँ जाकर आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करवाएंगे, हमारा वहाँ का जो पासिंग फॉरेन मेडिकल जो ग्रेजुएट एग्ज़ाम होता है इतने परसेंटेज हैं, ऐसी कोई बच्चों की इंटरव्यू दिखाएगा, मैंने इतने बच्चे भेज दिए हैं, मैंने वो, बट उससे जो फीस बोलेंगे फीस के बारे में डिस्कस नहीं करेगा वीडियो के ऊपर, क्योंकि उसने मोटी फीस लेनी है। बहुत ज़बरदस्त फीसें लेते हैं कंसल्टेंट जो MBBS को प्रमोट करते हैं डिग्री बड़ी होने के कारण। तो एनी हो, अगर आपने MBBS में किसी भी कंट्री में जाना है, मैं फिर बता दूं, अगर आपका बजट अच्छा है तो टॉप टेन कंट्रीज़ में आप पहले देखिए टॉप टेन कंट्रीज़ कौन कौन सी है, उसकी वीडियो मेरे चैनल पर देख सकते हैं। उसके अंदर कुछ एंट्रेंस एग्जाम है, आईएलटीएस की रिक्वायरमेंट है और बजट की भी रिक्वायरमेंट है। अगर उनमें जाना चाहते हैं तो Crown Immigration आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकता है। इसके अलावा अगर आप उन टॉप टेन कंट्रीज़ में नहीं जा पाते, आपका एंट्रेंस एग्जाम नहीं क्लियर होता, तो फिर मैं शेंगन कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस करता हूँ, उनकी भी वीडियो मेरी देख सकते हैं। फिर मैं यूरोपियन कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस करता हूँ। उसके बाद मैं जितनी भी ये सी I S countries हैं या रशियन कंट्रीज़ है उनके बारे में डिस्कस करता हूँ। चाइना भी बहुत अच्छी डेस्टिनेशन है MBBS के लिए, अगर आपने चाइना में भी जाना है। लेकिन आज की डेट में ड्यू टू हमारे रिलेशन के कारण फिर भी उन्होंने एक दो चार यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे लेने इंडियन स्टार्ट कर दिए हैं, तो अभी एडमिशन नहीं चल रहा है। लेकिन चाइना में भी हमारे जो मैक्सिमम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं MBBS करके आते हैं, चाहे वो इंडिया है, इंडिया एक फर्स्ट ऐसी डेस्टिनेशन है जिनके MBBS के स्टूडेंट भी चाइना में MBBS करके आते हैं। तो उसके बाद फिर यूएसए के स्टूडेंट हुए, शेंगन के स्टूडेंट हुए, अनदर कंट्रीज़ के भी स्टूडेंट MBBS. उसके बाद फिर अपनी ये यूएसएसआर कंट्रीज़ आ गई, जितनी भी जो हमारी C S Commonwealth independent states हैं जिसको हम यूएसएसआर कहते हैं, तो रशियन कंट्रीज से स्प्लिट हुई है, जैसे यूक्रेन, रशिया इटसेल्फ हो गया, बेलारूस हो गया, जॉर्जिया, आर्मीनिया, अजरबैजान हो गया, जहाँ पर अभी लड़ाई लगी हुई है जॉर्जिया और आर्मीनिया के अंदर। इन कंट्रीज़ में जाकर है, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, इन कंट्रीज़ में जाकर MBBS करते हैं। तो लेकिन यूएसएसआर कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा मैं टॉप प्रायोरिटी ये बताता हूँ कि आप टॉप प्रायोरिटी में रशिया को प्रेफर करें, आप उसकी पॉपुलेशन को देखें, हॉस्पिटल वहाँ उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को देखें। उसके बाद मैं यूक्रेन को प्रेफर करूँगा कि आप यूक्रेन के बारे में सोचें। There after I will tell कि आप बेलारूस के बा के बारे में सोचें। तो इस तरीके से मैंने प्रायोरिटी लिस्ट बनाई हुई है MBBS की हर एक कंट्रीज़ के बारे में। तो अगर आपने MBBS करने के लिए किसी भी कंट्री में जाना है तो आप एक बार Crown Immigration की गाइडेंस ज़रूर लें, उसके बाद डिसीज़न लें। कहीं पर भी बैठे हैं कॉर्नर पर, Crown Immigration आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकता है। तो MBBS से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे जितने भी नंबर इस स्क्रीन पर चल रहे हैं उसको उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। और लास्टली मेरी ये भी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस टाइप की वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं तो आप इमीडिएटली मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे हुए कौन से बटन जो साथ में लगा हुआ एक बेल आइकन है उसको ज़रूर पुश करें। उससे फ़ायदा ये होगा कि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपने चैनल पर डालूंगा सबसे पहले उनके पास आएगी जिन्होंने अपना वो जो बेल आइकन को पुश किया होगा। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.